नमस्कार, MV Health Tips चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज ही मेरा चैनल जादत से ज़्यादा लाइक करें, सस्क्राइब करें और शेयर करें जी हाँ दोस्तो आपको पता ही होगा कि मोर अपने नाशते टाइम जब पैर देखता है तो वह बहुती नराश हो जाता है ऐसे ही कई महिलाओं और लड़कियों के साथ होता है कि वह अपने चैरे पर ज़्यादा ध्यान देती हैं और अपने पैर पर ध्यान नहीं देती हैं और उनके पैर बहुती बेढ़ंग और बुरे नजर आते हैं तो दोस्तों मैं आपको बताती हूँ इनके कुछ चुपाए दोस्तों वैसे पैर जब आप भार जाते हैं धूल मिटी से और धूप में ही काले पड़ते हैं या टैन होते हैं या उन पर मिटी लगे तो वह उनके अंदर तक चले जाते हैं तो इसलिए पैर आपके बहुती ज्यादा गंदे होते हैं वैसे लड़कियां अपने पैर पर ज्यादा ध्यान नहीं देती चेहरे पर ज्यादा ध्यान देती हैं पर आपको पूरे शरीर पर अपना ध्यान देना चाहिए दोस्तों मैं आपको बतादू कि आप अपने पैर यूँ चुट्ट्यों में अपने साफ कर सकते हैं कुछ घर की चीजों से ही तो आईए अब मैं ज़्यादा समय ना बरबात करते हुए आपको कुछ उपाए के बारे में बताती हूँ दोस्तो सबसे पहले नीम्बू बहुत फाइदे मंद होता है यह एक प्राकरतिक ब्लीच है जो आपकी तवचा को निखारने में साहयक करती है चाहे आपकी बाएं हों, कंदे हों, चैरा हो या पैरोर आप नीम्बू का रस से मालिश कीजिए और देखिए कि टैनिंग कैसे गायप हो जाती है सफेद सिर्का यदि आप घर में पैडिक्योर करती हैं तो उसमें कुछ बुंदे सफेद सिर्का मिला लीजिए पैडिक्योर के लिए गरम पानी में नीम्बू का रस, ग्लिसरीन, नमक वे वाइट विनिगर मिलाएं इससे आपके पैरों का रंग बहुत हलका पढ़ने लगेगा और आपके पैर कोमल भी हो जाएंगे जी हाँ दोस्तो अब मैं बात करती हूँ बेसन और हल्दी की बेसन और हल्दी को मिलाएं फिर उसमें धाई और कुछ बुंदे नीम्बू के रस की मिलाद लीजिए और उसका पेज बना लें इससे अपने पैरों पर 15 मिन तक लगाए रखें हल्का सूखने के बाद उसे गरम पानी से धोले आपको अपने पैरों में बहुत अराम दिखेगा और आपके पैर बहुत ज़्यादा कोमल हो जाएंगे गरम तेल से मसाज जब आपके पैर रूखे सूखे बेजान दिखने लगे तो उन्हें तेल द्वारा नमी प्रदान करे गरम तेल को लगाने से ना केवल आपके पैर नम हो जाएंगे बलकि डेट स्कीन का भी कोई नाम निशान नहीं होगा जिससे आपके पैर खिले खिलाए सुन्दर दिखेंगे जी हाँ दोस्तो अगर आप तिल के तेल का इस्तमाल करे तो ये ज़्यादा लाप दायक आपके लिए साबित होगा तो दोस्तो इस वीडियो का लास्ट नुस्का मैं आपको बताती हूँ नारियल का पानी भी बहुत फाइदे मन्द होता है अगर आप नारियल के पानी से मसाज करते हैं तो आपके पैर बहुत ज़्यादा ग्लो करते हैं यदि आपके पैर संटैनिंग की वज़ा से काले पड़े हुए हैं तो उन्हें नारियल पानी द्वारा मसाज कीजिए केवल 10 से 15 मिनट मसाज कीजिए और फिर नहाली जीए इससे आप अपने पैर में वाके ही फरक देखेंगे और आपके पैर वाके में ही कोरे नजर आने लगेंगे तो दोस्तों आपने इस वीडियो में देखें उपाए कप्रयोग कर अपने पैरों को गोरा करना है और एक छोटा सा काम मेरा और करना है मेरे इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा लाइक करना है शेयर करना है और सस्क्राइब करना है